नमस्कार दोस्तों मैं गनेश और आपका बहुत-बहुत स्वागत करता हूँ मेरा यूटीब चैनल जीके वाट में तो दोस्तों आज मैं लेके आया हूँ मकाव बर्ट का पेंटिंग तो जैसे कि मैं हर वीडियो में बताता हूँ कि आपको light to dark के तरफ जाना है जब आप oil pastel से color करो और इस painting में दोस्तों मैं थोड़ा सा different तरीके से color को apply कर रहा हूँ तो जैसे कि आप देख सकते हो कि सबसे पहले मैंने dark color का apply किया brown उसके बाद अभी मैं apply कर रहा हूँ vermilion hue और उसके बाद मैं अभी use कर रहा हूँ deep yellow तो थोड़ा सा different तरीके से मैं इस painting में color को apply करूँगा तो दोस्तों आपको कभी एक process में अटके नहीं रहना है आपको अलग-अलग तरीके से आपको try करते रहना है और इससे आपको बहुत कुछ सीखने को मिलता है तो दोस्तों अभी मैं use कर रहा हूँ primary red और सेम तरीके से हलके हाथों से color को मैं apply कर रहा हूँ और दोस्तों अभी मैं fingers के मदद से colors को blend कर रहा हूँ और जैसे कि आप मैं हर वीडियो में बताता हूँ दोस्तों कि जब आप blend करो तो आपको ज्यादा pressure का apply नहीं करना है आपको light pressure के साथ blend करना है colors को उसके बाद दोस्तों फिर से मैं सेम तरीके से सबसे पहले apply करना हूँ brown और जिस तरीके से मैंने उपर का portion को color किया उसी तरीके से मैं इस portion को भी color कर लूँगा और brown के बाद मैं use कर रहा हूँ vermilion hue और सेम तरीके से मैं color को apply कर रहा हूँ light pressure के साथ तो दोस्तों अभी मैं use कर रहा हूँ pink pink color को मैं बहुत थोरा सा apply करूँगा और उसके बाद मैंने फिर से लिया है vermilion hue के बाद अभी मैं apply कर रहा हूँ primary red तो दोस्तों जैसे कि मैंने उपर का portion पर primary red color को apply किया सेम तरीके से मैं apply कर दूँगा और साथी साथ मैं थोरा सा use कर रहा हूँ deep yellow और blend कर रहा हूँ fingers के मदब से दोस्तों इसी तरह से आपको step by step आगे बढ़ते जाना है और जैसे कि आप देख रहे हूँ कि मैं बिलकुल भी ज्यादा pressure का apply नहीं कर रहा हूँ तो color को blend करने के बाद दोस्तों ही मैं पंक पर color करूँगा और सबसे पहले मैंने apply किया light blue और अभी उसके बाद मैं use कर रहा हूँ light green color तो दोस्तों color को apply करने का जो तरीका है वो बिलकुल same ही है मैंने अभी तक जैसे apply किया है color को light pressure के साथ same तरीके से मैं पंको पर भी color को apply कर रहा हूँ और अभी मैं blend कर लूँगा fingers के मदद से दोस्तों इसी तरह से मैं blend कर लूँगा fingers के मदद से जो पूरा portion है तो दोस्तों पंको वाला जो portion है उसे blend करने के बाद अभी मैं same तरीके से blend कर रहा हूँ जो दूसरा पंक है उस पर और colors भी मैंने same ही apply किया है और अभी दोस्तों मैं use कर रहा हूँ white और white color को मैं fingers के मदद से blend कर लूँगा उसे बाद दोस्तों मैं big पर apply कर रहा हूँ प्लेश टिंट और उसके बाद यो लो ओकर और उसके बाद मैंने जो color लिया है वो है gray तो जो colors मैं ने apply किया है वो मैं fingers के मदद से same तरीके से blend कर दूँगा और अभी दोस्तों मैं background को color कर लूँगा तो जो color मैं apply कर रहा हूँ वो है light blue और उसके बाद मैं use कर रहा हूँ light green तो दोस्तों background मैं बाद में black color का use करूँगा पर बहुत ज़्यादा मैं dark नहीं करूँगा और light green के बाद अभी मैं use कर रहा हूँ sap green और उसके साथ ही मैं use कर रहा हूँ lemon yellow और अभी दोस्तों मैं colors को blend कर रहा हूँ fingers के मदद से तो इसी तरह से मैं पूरा जो background है उसे blend कर लूँगा घसके मैं या इसंभी प्वार दो और पूँगा झालो तो दोस्तों ब्लैक कलर का मैं अभी यूज नहीं करूँगा मैं बाद में यूज करूँगा दोस्तों बैगराउंड को ब्लेंड करने के बाद अभी मैं एपलाई कर रहा हूँ ग्रे कलर और उसके साथ थोड़ा सा यो लाओकर आइज के आसपास और बिग के पास और दोस्तों अभी मैं यूज कर रहा हूँ ब्राउन कलर पेंसिल और आई को मैं बना रहा हूँ 6B पेंसिल का यूज करके और दोस्तों जो आइस के आसपास आप रेट कलर का जो डिटेलिंग देख रहे हो उसको मैंने किया है रेट कलर पेंसिल का यूज करके तो ये जो छोटा सा पार्ट है दोस्तों ये रेकोर्ड नहीं हो पाया है तो थोरा सा आप लोग एडजस्ट कर लेना तो दोस्तों एजबी पेंसिल का यूज करके मैं पंखो पर जो डिटेलिंग है वो मैंने कर दिया है और उसके बाद मैं बिक पर जो कलर अपलाई कर रहा हूँ वो है ब्लैक और अभी दोस्तों मैं ब्लेंड कर रहा हूँ कलर को फिंगर्स के मदद से और उसके बाद दोस्तों बैक ग्राउंड में मैं एपलाई कर रहा हूँ ब्लैक बहुत ही कम मात्रा में और उसके बाद मैं सेम तरीके से फिंगर्स के मदद से कलर को ब्लेंड कर रहा हूँ तो दोस्तों background को blend करने के बाद painting जो है वो complete हो गया है तो आशा करता हूँ आपको आज का वीडियो पसंद आया होगा तो वीडियो अगर पसंद आये तो like करना और मेरे चैनल पर अगर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर प्रिस कर देना क्योंकि आपके एक सब्सक्रिप्शन से और एक like से बहुत बड़ा फर्क पड़ता है और मुझे next वीडियो बनाने में motivation मिलता है तो दोस्तों मैं फीरा हूंगा किसी नए वीडियो के साथ तब तक के लिए keep practicing थैंक्स फर वाचिंग बाई